फ्रेंड, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। तो एक और इंटरेस्टिंग comparison वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। फाइनली मोटोरोला कंपनी ने अपना एक और नया स्मार्टफोन moto g72 को लॉन्च कर दिया। वहीं दूसरी तरफ वन प्लस का एक पॉपुलर स्मार्टफोन वन प्लस का Nord CE 2 Lite 5G, इन दोनों स्मार्टफोन की अगर प्राइस की बात करी जाए तो मोटो के G72 को भी अट्ठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये के प्राइस में सिक्स जी बी की रैम और one twenty eight G B storage वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। और वन प्लस के Nord CE 2 Lite 5G को भी अट्ठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये के प्राइस में सिक्स जी बी की रैम और one twenty eight G B storage वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। अगर आप लोग भी अंडर ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ से कम के प्राइस में कोई नया स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे हो तो आज की इस comparison वीडियो को आप लोगों को पूरा जरूर देख के जाना चाहिए। तो बिना देरी करे चलिए वीडियो को हम शुरू करते हैं। अपने स्मार्टफोन के अगर परफॉर्मेंस की बात करी जाए, जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि एक स्मार्टफोन के लिए उसका प्रोसेसर काफी इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। मोटो के G72 में मीडियाटेक का हीलियो G99 का एक नया पावरफुल गेमिंग प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। वहीं दूसरी तरफ वन प्लस के Nord CE 2 Lite 5G में क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695 का एक 5G gaming processor देखने को मिल जाता है। वैसे तो परफॉर्मेंस के मामले में ये दोनों स्मार्टफोन काफी ज्यादा बेस्ट है, पर वन प्लस के Nord CE 2 Lite के पास एक बहुत बड़ा एडवांटेज है कि आप लोगों को 5G processor देखने को मिल जाता है, जो कि फ्यूचर में भी काफी ज्यादा टाइम तक आप लोग वन प्लस के Nord CE 2 Lite 5G को यूज कर सकते हैं। दोनों स्मार्टफोन की अगर डिस्प्ले सेगमेंट की बात करी जाए तो डिस्प्ले के मामले में तो वन प्लस का Nord CE 2 Lite काफी ज्यादा पीछे रह जाता है मोटो के G72 से, क्योंकि मोटो के G72 में 6.55 इंच की full H D plus P OLED display देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जबकि वन प्लस के Nord CE 2 Lite में 6.59 इंच की full H D plus I P S display देखने को मिल जाती है और डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। ऑल ओवर अगर देखा जाए तो आप लोगों को डिस्प्ले की क्वालिटी काफी ज्यादा बेटर आप लोगों को मोटो के G72 में देखने को मिल जाती है। दोनों स्मार्टफोन के अगर कैमरा सेगमेंट की बात करी जाए तो मोटो के G72 में बैक में ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। 108 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, बाकी के दो कैमरे 8+2 मेगापिक्सल के मिल जाते हैं विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। वहीं दूसरी तरफ वन प्लस के Nord CE 2 Lite 5G में बैक में ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। 64 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, बाकी के दो कैमरे 2+2 मेगापिक्सल के मिल जाते हैं विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। सेल्फी कैमरे की अगर बात करी जाए तो मेगापिक्सल में तो कोई डिफरेंस देखने को नहीं मिलता, पर इन दोनों स्मार्टफोन के कैमरे के अपर्चर में काफी ज्यादा डिफरेंस देखने को मिल जाता है। वन के G72 में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है, जिसका अपर्चर f2.45 देखने को मिल जाता है। वहीं दूसरी तरफ वन प्लस के Nord CE 2 Lite में भी 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है, पर जो उसका अपर्चर देखने को मिलता है f2.0 देखने को मिल जाता है, जो कि काफी ज्यादा कम अपर्चर आप लोगों को वन प्लस के Nord CE 2 Lite में देखने को मिल जाता है। एक बात तो क्लियर है, अपर्चर कम होने की वजह से जो वन प्लस का सेल्फी कैमरा वो काफी ज्यादा बेटर हो जाता है मोटो के G72 से। स्मार्टफोन के अगर बैटरी सेगमेंट की बात करी जाए तो मोटो के G72 में 5000 mAh की एक बड़ी बैटरी मिल जाती है। 33 वाट के टर्बो फास्ट चार्जिंग के साथ USB type C port का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वहीं दूसरी तरफ वन प्लस के Nord CE 2 Lite 5G में भी 5000 mAh की एक बड़ी बैटरी मिल जाती है। 33 वाट का सुपर वोक चार्जिंग के साथ USB type C port का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। दोनों स्मार्टफोन के अगर ऑडियो फीचर की बात करी जाए तो यहाँ वन प्लस के नॉर्ड में आप लोगों के एक माइनस पॉइंट जरूर देखने को मिल जाएगा, क्योंकि मोटो के G72 में आप लोगों को डॉल्बी एटमॉस जैसा फीचर देखने को मिल जाता है, जबकि वन प्लस के Nord CE 2 Lite 5G में आप लोगों को डॉल्बी एटमॉस फीचर देखने को नहीं मिलता है। सिक्योरिटी फीचर की अगर बात करी जाए तो मोटो के G72 में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है, जबकि वन प्लस के Nord CE 2 Lite में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है। तो अब बात करी जाए कि दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन आप लोगों के लिए बेस्ट है। इन दोनों स्मार्टफोन में एक बहुत बड़ा डिफरेंस देखने को मिल जाता है। वन प्लस का Nord CE 2 Lite एक 5G smartphone है और मोटो का G72 एक 4G smartphone है। वन प्लस का Nord CE 2 Lite में आप लोगों को डिस्प्ले की क्वालिटी इतनी अच्छी देखने को नहीं मिलती, जबकि मोटो के G72 में डिस्प्ले की क्वालिटी काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है। अगर आप लोग डिस्प्ले वाइज और कैमरा वाइज कोई नया स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे हो तो मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा कि आप लोग मोटो के G72 को बाय करें। पर अगर आप लोग को एक अच्छा 5G smartphone चाहिए, एक अच्छा कैमरा स्मार्टफोन भी चाहिए साथ में साथ, तो आप लोगों के लिए वन प्लस का Nord CE 2 Lite भी बेस्ट है।